इन्वेस्टिगेशन इन रेस्पिरेटरी डिजीजेस। सबसे पहले स्पूटम, स्पूटम के कहते हैं बलगम को। बलगम का कलर अगर येलोइश ग्रीन है तो इसका मतलब है कि वहाँ पर इन्फ्लेमेशन है, इन्फेक्शन है या एलर्जी है। और अगर उसी बलगम के अंदर खून भी आ रहा है तो इसका मतलब है कि वहाँ पर एक्यूट इन्फेक्शन भी है, ट्यूबरकुलोसिस भी है, ट्यूमर भी हो सकता है और पल्मोनरी इन्फेक्शन भी हो सकता है। फिर sputum gram staining and culture are indicated in, ये हमारे पास ऐसे टेस्ट होते हैं जिसमें हम लेबॉर्ट्री में चेक करते हैं कि स्पूटम के अंदर बैक्टीरिया मौजूद है कि नहीं है। तो ये टेस्ट हम तब परफॉर्म करते हैं जब लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कोई इन्फेक्शन हो, जैसे कि निमोनिया या एस्परजिलस लंग डिजीज़ हो। एस्परजिलस लंग डिजीज़ किसी भी फंजाई की वजह से, मोल्ड फंजाई की वजह से ये काज होती है। सेकंड टेस्ट हम करते हैं हम स्पूटम एसिड फास्ट बेसिलाई का। ये हम करते हैं बेसिकली ट्यूबरक्लोसिस के लिए कि बंदे को ट्यूबरक्लोसिस है कि नहीं है। तीन दिन सुबह पहला जो बलगम होती है, जो थूक होती है, उसका सैंपल लेकर भेजा जाता है लेबॉर्ट्री में टेस्ट के लिए। उसमें निशानदेही करते हैं कि यहाँ पर टीबी का बैक्टीरिया मौजूद है कि नहीं है। फिर हमारे पास है स्पूटम सिस्टोलॉजी। ये हमारे पास ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा को फाइंड आउट करने के लिए, डायग्नोस करने के लिए टेस्ट किया जाता है। फिर आता है chest x ray. पी अगर हम chest x ray वैसे रूटीन में लेते हैं, ठीक है, अगर ए पी लेंगे तो उसमें हार्ट का जो साइज़ है वो थोड़ा बड़ा नज़र आएगा नॉर्मल से, ठीक है, कार्डियक शेडो जो है लार्जर नज़र आएगा ए पी व्यू में। लेटरल व्यू जो हम लेते हैं वो हम इसलिए लेते हैं कि जो पी ए व्यू में जो एबनॉर्मेलिटी है उसको लोकलाइज साइड पे देखने के लिए कि मतलब कितना अंदर तक वो गई है हुई है, ठीक है, उसकी डेप्थ देखने के लिए लेटरल व्यू लेते हैं। लॉर्डोसिस हम कहते हैं लंग्स के एपाइसिस देखने के कहते हैं, ठीक है। लॉर्डोसिस व्यू जो होता है लंग्स का एपिक्स ऊपर वाला ऐसा देखते हैं, वो हम पल्मोनरी ट्यूब टीबी के लिए देखते हैं, ठीक है, कि उसमें है कि नहीं है। जो लेटरल डिक्यूबिटस होता है, लेटरल का मतलब है कि डिक्यूबिटस का मतलब है कि एक तरफ दाएं तरफ या बाएं तरफ लेट जाए। डिक्यूबिटस मतलब होता है लेइंग पोजीशन। तो ये हम इसलिए लेते हैं कि प्लूरल इफ्यूजन देखने के लिए, कंफर्म करने के लिए कि प्लूरल इफ्यूजन है कि नहीं है। chest x ray हम जब भी करेंगे तो फुल इंस्पायरेशन में करेंगे, और जब भी एक्सरे को हम रीड करेंगे तो हम इन साइड जो मिडल है ना उधर से शुरू करके आउटसाइड की तरफ रीडिंग करेंगे। जैसे कि दरमियान में ट्रेकिया होता है ना, तो उस इन साइड ट्रेकिया से जो मेडियास्टिनम में आउटसाइड आर्गन है उनको देखते हैं, ठीक है, मतलब इन साइड से आउटसाइड हम रीडिंग करते हैं एक्सरे में। फिर आता है हमारे पास हिलर शेडो। हिलर कहते हैं कि जो हाइलम है ना उसको कहते हैं हिलर। तो वो हम क्यों लेते हैं, प्रोमिनेंट हिलर लिम्फ एडिनोपैथी देखने के लिए, ठीक है। लिम्फ का मतलब है लिम्फ जो होते हैं लिम्फ नोड, ठीक है, उनके अंदर कुछ इनलार्जमेंट आ गया, कोई pathology आ गई, तो उसको देखने के लिए हम हाइलम देखते हैं। ये हमारे पास यूनिलेटरल एक तरफ भी लंग्स हो सकता है और बायलेटरल दोनों तरफ भी प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है। डायफ्राम जब हम देखते हैं एक्सरे में, chest x ray में, तो हमारे पास जो गैस होती है ना, वैसे तो डायफ्राम के नीचे स्टमक होता है, लेफ्ट साइड स्टमक होता है ना, उसके अंदर फंडस के अंदर वैसे ही एयर होती है, लेकिन वो तो नॉर्मल है। अब अब नॉर्मल की अगर हम बात करें तो गैस होती है डायफ्राम के राइट साइड पे, तो ये हमारे पास इंडिकेशन है गट परफोरेशन की। गट कहते हैं कि जो जीआईटी है, जो हमारे पास इंटेस्टाइन है, उनके अंदर कोई परफोरेशन हो रही है, मतलब लीकेज हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास राइट साइड पे इस तरह नज़र आएगा। सेकेंड हम डायफ्राम को देखते हैं कि जो लेटरल साइड पे कॉस्टोफ्रेनिक एंगल है ना, कॉस्टोफ्रेनिक कहते हैं कि जो रिब्स और डायफ्राम के दरमियान जो एंगल बनता है लेटरल साइड पे, तो उसको कहते हैं कॉस्टोफ्रेनिक। अगर वो हमारे पास उसकी ऑब्लिट्रेशन हो, ठीक है, मतलब उसका ना ना हो, ठीक है, वो सही से प्रोमिनेंट ना हो, तो इसका मतलब है कि वहाँ पर प्लूरल इफ्यूजन है, ठीक है। फिर हम अगर लंग्स को देखें तो लंग्स के जो एपिक्स देखे जाते हैं वो बेसिकली हम ट्यूमर के लिए देखते हैं कि यहाँ पर, सॉरी टीबी के लिए, ट्यूबरकुलोसिस तो नहीं है यहाँ पर, ठीक है। फिर हम देखते हैं कि reticulonodular pattern of the tuberculosis, ठीक है, वो भी हम लंग्स में उसमें देखते हैं, ठीक है। और एक हम चीज़ देखते हैं बुल्ली, ये हमारे पास जो है वो थिकनिंग या स्केरिंग ऑफ the tissue हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर स्किन के ऊपर जो सिस्ट टाइप सी चीज़ बन जाती है ना। फिर विजरल प्लूरा और पैराइटल प्लूरा के दरमियान जो स्पेस होती है ना, प्लूरल स्पेस, वो हम देखते हैं प्लूरल इफ्यूजन के लिए कि उसमें अगर कोई फ्लूइड प्रेजेंट है तो ये प्लूरल इफ्यूजन होगी, ठीक है। फिर स्केलेटन डिफॉर्मिटीज़ हम chest X-ray पे देखते हैं कि या तो हमारे पास कोई भी पार्ट, कोई भी फ्रैक्चर है तो वो हम देख सकते हैं, ठीक है। सॉफ्ट टिश्यूज़ का जो शेडो है वो हम देखते हैं सबक्यूटेनियस एम्फाइसीमा में। एम्फाइसीमा हम कहते हैं कि shortness of breath due to alveoli damage, जब लंग्स के अंदर जो एल्वोलाई होती हैं वो डैमेज हो जाती हैं तो हमारे पास सांस लेने में तंगी आती है, ठीक है, जल्दी जल्दी बंदा सांस लेता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाती है, ठीक है। तो इसमें हमारे पास जो हार्ट के शेडो है ना वो भी स्मॉल नज़र आता है एम्फाइसीमा में। नॉर्मल एक्सरे हमारे पास क्या होता है कि ट्रैकिया जो है वो सेंटर में होना चाहिए, बिल्कुल सेंटर, मीडियास्टिनम जो है वो वाइड नहीं होनी चाहिए, ठीक है, प्रॉपर जितनी साइज़ है उतनी होना चाहिए। हार्ट का साइज़ भी नॉर्मल होना चाहिए, कार्डियोमेगाली नहीं होनी चाहिए। जो हाइलम है ना, हिला जो कि जिसे कहते हैं, हाइलम वो जगह होती है जहाँ से आर्टरीज और when lungs के अंदर पास आउट हो रही होती हैं, ठीक है। तो वो हमारे पास प्रोमिनेंट नज़र नहीं आना चाहिए एक्सरे के ऊपर। प्रोमिनेंट नज़र आ रहा है इसका मतलब है वहाँ पर कोई pathology प्रेजेंट है। कॉस्टोफ्रेनिक एंगल वो हमें विजिबल होना चाहिए, और कार्डियोफ्रेनिक एंगल, कार्डियोफ्रेनिक एंगल जो हमारे पास हार्ट और ये जो डायफ्राम है इसके दरमियान जो एंगल बनता है उसको कहते हैं कार्डियोफ्रेनिक एंगल। ये दोनों के दोनों जो है ना ये क्लियर होने चाहिए। अगर तो यहाँ पर क्लियर नहीं है तो फिर इसका मतलब है प्लूरल इफ्यूजन हुई हुई है। फॉर एग्जांपल हमारे पास प्लूरल इफ्यूजन हुआ है, ठीक है, प्लूरल स्पेस के अंदर कोई फ्लूइड प्रेजेंट है, तो उसको निकालने के लिए हम सबसे पहले उस जगह को एनेस्थेसाइज करेंगे टू परसेंट लिग्नोकेन से, ठीक है, ये देंगे और उसको एनेस्थेटाइज करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार एम एल का जो फ्लूइड है उसको एस्पायरेट कर लेंगे। मतलब अगर तो उस फ्लूइड को, प्लूरल फ्लूइड को हम बहुत जल्दी और क्विकली निकालेंगे तो फिर हमारे पास वहाँ पर पल्मोनरी एडेमा होने के चांसेस हो सकते हैं। और लंग्स का अगर वॉल्यूम देखना है तो वो हम मेजर करते हैं स्पायरोमेट्री से या प्लेथिस्मोग्राफी से हम कर सकते हैं इसका वॉल्यूम चेक।